क्या उद्धेश है? ज़ने दिया गया है। इनोंने हमेशा दबे, फिछरे, फिछरे, अति, जलिक, महादिक्नों के उत्थान के लिए काम दिया। जूसरा है कि जाती आदारित गन्ना जो अभी बिहार में हुआ, आज पूरे देश में जाती आदारित गन्ना कराने की मांग उठ रही है। इतकी जाती की कितनी आवादी है, नोप्रियों में कितनी भागेदारी है, उसकी इतिया आर्थिक इस्तिती है। दियार में जो पिछले दिनों जाती आदारित गन्ना हुआ। इतके तैंस दियार में 94 लाख ऐसे परिवार चिनित किये गए। इनकी आमदनी 6,000 रुपिये मासिक से कम है। ऐसे परिवारों के लिए प्यार के भुख मंतरी इनकी उमार प्यार सरकार ने आने वाले पास सरों में उनकी आमदनी बढाने के लिए दो-दो लाख रुपिये उनके खाते में ट्रांसपर करने का कान्स है। और जो है उन लोगों को परदान मंतरी आवास योजना तो किसले 3 साल के लिए रही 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 है। उनको विहार सरकार अपने संसारमों से भुबनस्री आवास उपलत कराएगी इसके लिए 2 लाग से राई करिस्तान होगे लगेगे और इसके इसने पैसे की इसी योजनाओं को जमीन पर लाने के लिए इसने पैसे की ज़रुष है। इसलिए ब्यार की जो मांग है यहां की जनता की ब्यार को दिश्राज का दर्जा दिया जया है, वो भी मांग है, इसला है कि इस सरकार ने पिछले जानू पिछरी और अथिक पिछली जाती के चाहिए, पुप्रिक्तियों को रोकने का काम ही है, उसको फिर से चालू किये, और फिर यही की मुख मांगे है, उसको लेकर जो है, जनवरी 2024 को पतना में जुटान होगा, और हमारे टेरागाश में आज परकन अध्यक्त, शाहिद आलंताव के अध्यक्ता में, हमारे जो परकन अध्यक्त, इमानतारी है, हमारे जो इला महासिचिप डाक्टर नजिलिल कि उपस्पिती में और सारे कारकर्ता और फाकिक पदारी कारी है, यहां मीटिंग हुई, और जैसा फाकिक पदारी कारी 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 हों का होचला है, यहां से जितना हम लोग वीद करते हैं, उसे ज्यादा लोग 23 तारीक से साम को निकलेंगे और 24 तारीक को पतना पहुंचें पूरे जीले से पाथ हजार लोग के भाज रहें कि पूख चुका है और किस नदर से देखते हैं और क्या मोटनो रहेंगा आप लोग का लोग सुबाव के लिए आप तो जानते हैं गंतादन इम्माइटेट के लिए दावेदारी है इसलेवार 17 जड़े पे उसमें जोले जीले के लिए पूरी मजबूत दावेदारी है और आप देखे हैं हमारे सिर्ष नेदिन इतने जड़े पर भी दावा ठोका है कि इन 17 सीटों पर पार्टी कोई कमपरमाइद नहीं करेंगा और हमारे यहां पार्टी का अगर यहां से सांसद होगा मैं समझता हूं कि तेड़ागाच पर्खन के आदे अदूरे काम है वो सब पुरा होगा और तेड़ागाच पर्खन आने वाले दिनों में तेड़े का एक बहुंती विक्सिद पर्खन होगा थेंक्यू